Hey everyone, welcome back to KINGDOM OF LEARNING। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं open book examination जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में मार्च में होने वाला है फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए। तो इसमें हम obe के बारे में पूरी डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, those who are appearing for OBE for the first time, like first year के जो स्टूडेंट्स हैं उनको अगर नहीं पता कि obe कैसे होता है, क्या-क्या इसका प्रोसेस होता है, तो वो सब हम डिटेल में यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा हम रेगुलर और एसओएल ये दोनों के लिए ही है, मींस ये जो भी इंफॉर्मेशन है ये दोनों कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए, एनसी वेब भी है उसी में ही आ जाता है। और इसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपके एडमिट कार्ड्स आपको कब तक मिल जाएंगे। So watch complete video and share this video with others as well because this is a very important information. तो अब अगर हम बात करें obe की, तो उसके लिए आपको स्टेप बाय स्टेप कुछ इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना होता है। तो आपकी पहला स्टेप होता है आपका one time self registration in DU portal. Means आपको डीयू पोर्टल पर अपने आप को रजिस्टर करवाना होता है और उसमें अपने details like name, enrolment number और अगर आपको मिल चुका है तो, और प्रोग्राम का आपका नेम क्या है, डीओबी क्या है, एग्जामिनेशन रोल नंबर क्या है, रजिस्टर्ड ईमेल और मोबाइल फ़ोन नंबर, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी होती है। तो उसके बाद आपको जैसे ही ये सारी डिटेल्स फिल करते हैं तो आपको एक पासवर्ड मिलता है, आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर पर एक पासवर्ड आता है और आपको वो पासवर्ड ही यूज़ करना होता है आगे। मीन्स आप अगर फर्स्ट टाइम रजिस्टर कर रहे हैं तो आपको हर बार जब भी आप उस पोर्टल को ओपन करने करेंगे तो आपको वही पासवर्ड डालना होता है, तो आपको वो पासवर्ड याद रखना होता है। तो you can log in with that examination roll number and password to locate the mock test papers. अगर आप करना चाहते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के तो भी आप उसी पासवर्ड और अपने एग्जामिनेशन रोल नंबर को यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद अब आ जाता है आपका step two on the date of final OBE examination. Means जब भी आपका फर्स्ट एग्जामिनेशन होगा उस दिन आपको क्या-क्या करना है ये भी आप ध्यान से समझ लें कि उस दिन आपको सबसे पहले तो एग्जामिनेशन पोर्टल पर लॉगिन करना होगा, वही अपने एग्जामिनेशन रोल नंबर और पासवर्ड से थर्टी मिनट्स पहले, मीन्स कम से कम थर्टी मिनट पहले आपको लॉगिन करना होगा। ये नहीं हो कि आपका एग्जाम टेन थर्टी पे तो आप टेन थर्टी पे ही लॉगिन करने बैठ रहे हैं, आप टेन ओ क्लॉक पे ही लॉगिन कर लें। तो उसके बाद है once the student log in to the portal, a clock on the student screen will display the time left in the opening of the question paper. Means आप जैसे ही वो स्क्रीन ओपन हो जाएगी, आप लॉगिन करेंगे तो आपको एक क्लॉक दिखने लगेगी कि आपका क्वेश्चन पेपर कितनी देर में विजिबल हो जाएगा।
तो उसके बाद आपके लाइक कुछ इंस्ट्रक्शंस होंगी क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड, आप उनको ध्यान से पढ़ना स्टार्ट कर दें। इसीलिए बोला गया है कि हाफ एन आवर पहले ही आप इसको लॉगिन कर लें ताकि इंस्ट्रक्शंस वगैरह आप ध्यान से पढ़ लें। फिर उसके बाद जब आपका क्वेश्चन पेपर विजिबल हो जाएगा तो आपने क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड बटन पे क्लिक करके आपके क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड कर लेना है और वो पोर्टल में मीन्स आपका एग्जामिनेशन की जिस भी दिन डेट शीट के अकॉर्डिंग जब भी आपका एग्ज़ाम है उसी दिन उसी पर्टिकुलर टाइम पर ही विजिबल होगा, तो आपको उसको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद students are required to click on the download button to download the question paper. आपको एज आई टोल्ड यू कि पहले ही डाउनलोड कर लेना है डेस्कटॉप, लैपटॉप, फ़ोन जिससे भी आप पेपर कर रहे हैं। और फिर आ, उसके बाद अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप अपने लाइक कॉमन सर्विस सेंटर पर भी डाउनलोड कर सकते हैं उसे। तो if any case a student faces any difficulty in downloading the question paper from the portal, तो आप अपने कॉलेज अपने डिपार्टमेंट को उसी टाइम रिक्वेस्ट भेजें, मीन्स उनको फटाफट मैसेज भेजें कि आपकी जो रजिस्टर्ड ईमेल है, फ़ोन नंबर है, उससे भेजेंगे आप कि आपका क्वेश्चन पेपर जो है वो डाउनलोड नहीं हो रहा, कुछ प्रॉब्लम आ रही है। और जैसे ही आप उनसे लाइक रिक्वेस्ट करेंगे तो दे विल हेल्प यू. और जैसे ही आपका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद आपका आंसर लिखने का टाइम स्टार्ट हो जाएगा। तो अब आपने नेक्स्ट स्टेप थ्री में क्या करना है, अब आपकी जो टोटल ड्यूरेशन होगी वो थ्री आवर्स की होगी। तीन घंटे आपको मिलेंगे पेपर लिखने के लिए। उसमें two hours will be for answering the question and one hour for uploading, means IT downloading the paper, uploading, scanning, ये सारा काम करने का वन आवर एक्स्ट्रा। दो घंटे आपको पेपर लिखने के लिए मिलेंगे और एक घंटा एक्स्ट्रा मिलेगा। और उसके बाद एक घंटा और एक्स्ट्रा आपको मिल सकता है अगर आपको लाइक अपलोड करने में किसी तरह की प्रॉब्लम आ रही है, कोई टाइम लग रहा है स्कैन करने में पेपर को या ये सब चीज़ों में, तो टोटल फाइव आवर्स का ड्यूरेशन होगा आपका एक एग्ज़ाम के लिए। आपको फाइव आवर्स का टाइम मिलेगा एक टेस्ट के लिए। तो उसके बाद आपके लाइक इसी तरह से उसके बाद आपने अपने आंसर्स लिख लेने हैं सारे क्वेश्चन पेपर सभी क्वेश्चंस के, और A four size white papers पर ही लिखने हैं अपनी हैंडराइटिंग में। और फिर उसके बाद अपने अपने हर शीट पर अपना roll number, name, programme number, semester examination, ये सब कुछ आप पहले से ही लिख कर रख लें सभी शीट्स के ऊपर, ताकि उस वक्त आपका टाइम बच जाए। तो आप हर क्वेश्चन के लिए आपको सेपरेट शीट्स यूज़ करनी होंगी और फिर आपने अपलोड कर देनी है अपनी लाइक पीडीएफ बनाने हैं अपनी आंसर शीट्स के। हर क्वेश्चन का अलग अलग पीडीएफ बनाकर उनको स्कैन करना है और फिर उनको लाइक अपलोड आंसर्स पे आ, भेज देना है, आपने वहाँ पर अपलोड कर देना है। तो अब उसके बाद आपकी शीट्स जब एक बार अपलोड हो जाएंगी तो उसके बाद आप कोई भी चेंजेस उनमें नहीं कर पाएंगे। तो अगर किसी भी रीज़न की वजह से आप अपने आंसर शीट्स को अपलोड नहीं कर पाए तो आप उसको फिर पीडीएफ फॉर्मेट में अपनी डेजिग्नेटेड ईमेल के थ्रू या व्हाट्सएप नंबर के थ्रू भी भेज सकते हैं। तो अगर किसी वजह से आपने कोई गलत शीट भेज दी या फिर लाइक थ्री आवर्स के अंदर अंदर आप अपनी शीट्स को नहीं भेज पाए तो उसके बाद आपको कोई भी चेंजेस करने का चांस नहीं मिलेगा। तो उसके बाद लाइक आपकी शीट्स एक बार सबमिट हो गई तो आपको लाइक कोई भी चांस नहीं होगा कि अब आप कुछ चेंजेस कर पाएँ उसमें। तो इस तरह से आपकी answer sheets जो है वो फाइनली सबमिट हो जाएंगी। तो इस तरह आपका obe का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो एक भले ही आप रेगुलर हैं या SOL के हैं, आप सबको यही फॉर्मेट मीन्स यही प्रोसेस को फॉलो करना है। और अब सबसे बड़ी बात आ जाती है कि आपके माइंड में आ रहा होगा कि आपके एडमिट कार्ड्स कब आएंगे। तो आपके एडमिट कार्ड्स जो हैं वो आपको जब भी आपका एग्ज़ाम होगा तो उससे तीन चार दिन पहले तक आपके एडमिट कार्ड्स जो हैं वो आ जाएंगे। अब आपको ये मीन्स आप सोच रहे होंगे कि आपने उस एडमिट कार्ड को कहाँ पे मिलेंगे, आपको क्या जाना पड़ेगा? नहीं, वो आपके पोर्टल पर ही डिस्प्ले होंगे और वहीं से आपको उनको लाइक उनको डाउनलोड करके उनका एक प्रिंट आउट निकलवा कर रख लेना है। और वैसे सब कुछ अभी ऑनलाइन ही होना है। जब ऑफलाइन एग्ज़ाम्स होंगे तब आपको उसकी ऑफलाइन एक प्रिंट आउट लाइक साथ भी लेकर जाना होता है, तो वो उसके बारे में एक अलग से डिटेल्ड वीडियो आ जाएगी। तो अब एक चीज़ और है यहाँ पर, जो बच्चे फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर के बारे में कुछ पूछ रहे हैं SOL या रेगुलर के, तो उनके बारे में अभी कोई अपडेट नहीं है। अभी तक वही है कि उनके एग्ज़ाम्स ऑफलाइन ही होंगे। So now I think I have uh, given you all the information related to OBE, but still if you have any doubt you can ask in the comment box. Please share this video, subscribe to the channel if you are watching for the first time, and like the video as well. Thank you so much.